बस्तपा प्रमुख मायवती चेनई में तमिलनाडू के पार्टी प्रमुख के आमस्ट्रोंग के परिजनों से मिली साथी के आमस्ट्रोंग के पार्थिफ शरीर को श्रिधांश्री दी उनके साथ पार्टी के राश्ट्रिये समन्वेग आखाश आनन भी मौझूद थे तमिलनाडू की डीम के सरकार को घेरा पांच उलाई को पेरमूर्श थित उनकी आवास के पास अग्यात हमलावरों ने बेरहमी से के आमस्ट्रोंग की हत्या कर दी जिसके बाद बस पाप्रमुक मायवती ने सत्तरू डीम के सरकार से दोश्यों को दंडित करने की मांगी तमिलनाडू के मुख्यमंत्रू एमके स्टालिन ने घटना पर दुख चता थे हुए दोश्यों पर कड़ी कारवाई का आश्वासन दिया इस मामले में चैन्नाई श्वेर के पुलिस आयुकत संदीप रायराठोर ने बताया कि आमस्ट्रॉंग की हत्या के सिलसिले में आठ संदिग्दों को पकड़ा गया है मामले के सभी अंगलों को देखते हैं उसकी जांच की जा रही है जिस तरीके से हमारे सेट के प्रेजिनेंट की हत्या की गई है उनके घर के बाहर तो उससे ऐसा लगता है कि आपके तमिल नादू सेट में कानून यदुस्ता नाम की कोई चीज़ नहीं है असली जो अपरादी है वो पकड़े नहीं गई है के बाद खाना पूर्टी के लिए कुछ कर लिये हैं असली अपरादी अब नहीं पकड़े गई है इसलिए मेरा यहां की जो सेट गोर्मेंट है तो उनसे यह कहना है कि यह मामदा CBI को रहसर किया जा और इसी बड़ी खबर पर बात करने के लिए चेनने ही से हमारे समवादाता रितेश रंजन जुड़ गए है रितेश इस तरह से बसपप प्रमुख मायावती ने वहाँ पर के आम स्ट्रोंग को शधाज़ी तो दी है लेकिन ये भी कहा कि इस पूरे केस को CBI को रेफर किया जाना चाहिए और इस मामले की जाच जो है वो सघन तरीके से होनी चाहिए अब ही क्या ताज़ा अपडेट है इस पूरे मामले को लेकर ताज़ा अपडेट के बारे मैं कहूँ तो आज मायावती जी और आकासानन आये हुए है लेकिन जो मुझे जानकारी मिल रही है इस घता में कई लोगों की सनलिपता बताई है और ये एक गैंगवाट टाइप से यहाँ पे हुआ है जो यहाँ के स्टेट प्रेसिडेंट थे बीएसपी के उनके साथ यह है आमस्ट्रॉंग जी जो उनकी भी सनलिपता है कहीं न कहीं गैर अवांशित कारियों में और ये उन्ही से बढ़के उसी इस तर से बढ़के आगे निकले थे और अब भी बत्पा प्रमुद बने हुए तो ये इनका पुराना कोई रंजिश का मामला सामने आ रहा है जहां तक मुझे जानकारी मिल रही है अभी और इसी पुरानी रंजिश के कारण ये हमला उनके उपर हुआ और उनकी मौत हो गई है और जहां तक आप संधीप रही राठोट जी की बात कर रही थी तो कल उन्होंने एक प्रेस कांफरेंस किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि पिछले साल के मुकाबले इस साल काफी कम हुई हात्या की घटना ए जबकि उसके इलट जब पत्रकारों ने उनसे सवाल किया कि हमारे पास जो आंकरे हैं वो आपके आंकरों से मैच नहीं करते हैं तो उनका कहना था कि यह सरकारी आकरे हैं जबकि अभी तक में पिछले साल के मुकाबले देखा जाये तो अभी तक में हर्तिया की घटनाओं की संख्या पिछले साल के मु तो यह घटना है और कुछ दिन पहले तमिलनाडू के एकजिले में अंतर जातिय विवा के कारण भरी दोपहर में दमपतियों पर हमला किया गया लड़की के परिवारवालों के द्वारा तो यह घटना है अब तमिलनाडू जो सेफ सिक्यूर दिखता था और पुलिस साशन व भै है तो वो अब दिखता नजर नहीं आ रहा है तो पेशे से वकील और दलित राजनीती में सक्रिय रहे के आम स्ट्रॉंग जो की तमिलनाडू में बस्पा के चीफ थे उनकी निर्मम हत्या हुई है अलाकि CBI जान को लेकर लगातार बस्पा सुप्रीमों कह रही है लेकिन